नमस्कार शाम के सारे चार बच्चु के हैं आप देख रहे हैं आज तक मैं हूँ आपके साथ चत्रात्रपाथी दिलेपुलस ने एक बड़ी आतंग की साज़िश को नाकाम कर दिया है शकरपुर इलाके से जम्मु कश्मीर के तीन आतंग पादियों और दो गैंक्स्टर पकड़े गए हैं खास बात यह है कि इस गिरफतारी के साथ ही पाकिस्तानी खुफिय आजंसी आईसाई की टार्गेट किलिंग और खालिस्तानी आंदोलन को हवा देने बाली साज़िश का भी हुआ है खुलासा ये रिपोर्ट देखिए दिल्ली में बड़ी आतंकी साज़िश नाकाम दिल्ली में घुसे पाँच आतंकी गिरफता शौरिच चक्र विजेता का किलर भी शिकंजे में बेनकाब हुई पाकिस्तानी खुफिय आजंसी आईसाई की साज़िश गैंग्स्टर और आतंकवादी के कॉक्टेल का फांड़ा फोर नकाब के पीछे छिपे ये पांचो चेहरे बेहत खतरनाग है ये वो आतंकी और खतरनाग गैंग्स्टर है जिनकी लंबे अरसे से दिल्ली पुलिस को तलाश थी पांच में से ये वो उन तीन संदिक्त आतंक्यों की तस्वीर है जिनकी दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने शकरपूर इलाके में चले एंकॉंटर में धर्द बोज़ा ये तीनों जम्मु कश्मीर के बढ़गाम के है इसके अलावा बाकी दो गिरफतार संदिक्त गुरजीत सिंग और सुखदीप सिंग है जिस जगा पर एंकॉंटर हुआ उसी जगा की ये एक्स्क्लूसिव तस्वीर है आतंक्यों के कब्जे से हथियार, पैसे और ड्रक्स के साथ ये कार भी बरामत हुई है इस कार पर जमु कश्मीर का नंबर है पुलिस के मुताबिक तीन आतंक्यों का स्टम्मन जमु कश्मीर से है जबकि दो संदिक्त पंजाब से है और इनके पीछे लिंकिजब्स जो है वो पाकिस्तान बेस्ट आयसाई की जो अपरेटिफ से निसे हैं। सिम्लरली जो कश्मीरी लोग हैं इसमें जो तीम पकड़े गए हैं। इसमें से दो लोगों के clear-cut linkages आ रहे हैं, particularly ये हिजबल मजाइदीन के OGW कह सकते हैं और इनका setup पाकिस्तान में और P.O.K. में जो इनके counterpart समसे हैं तो basically इन दो मुमेंट्स के बीच glue का काम जो है वो ISI कर रही हैं दोनों को link करके और एक दो टरर फंडिंग को link करने की कोशिश कर रही है, इनके टरर परसीव करने के लिए एनकाउंटर दिल्ली के शकरपूर इलाके में हुआ, गिरफतारी से पहले पुलिस और आतंकबादियों के बीच कई राउंड गोलियां चली लेकिन आतंकी पुलिस को चक्मा देने में नाकाम रहे और दिल्ली पुलिस के special cell ने उन्हें दबोच दिया special cell की टीम फिलाल इनसे पूछताच कर रही है, यह जानने की कोशिश कर रही है कि दिल्ली में और कौन-कौन लोग इनके निशाने पर थे लेकिन आज जिस तरह से रेडिकल इस्लामिक ग्रूप और रेडिकल हालिस्तानिक ग्रूप दोनों एक प्लेटफॉर्म पर आये हैं, यह जाच एजन्सियों के लिए बड़ी चिंता का सबब है गिरफ्तार आतंक्यों से पूछताच में कई संसनिखेस खुलासे हुए हैं, इनमें सबसे बड़ा खुलासा है शौरी चकर विजेता बलविंदर सिंग की हत्या की हुध्धी को लेकर पुलिस के मताविक गिरफ्त में आए दो आरोपी इस हत्याकान में शामिल थी पुलिस के मताविक गल्फ के किसी देश में छिपा बैठा, पंजाब का गेंगस्टर सुख बिखारी लाल ने आएसाई की मदद से बेहत संगठी तरीके से इस कीलिंग को अंजाम दिया था गुरजीत सिंग इस हत्याकान का मुख्य शूटर था इस किलिंग के पीछे जो मास्टर माइंड है जिसने ये डिरेक्शन दी थी किलिंग की वो उसके थूँ आई थी वेपन्स वगरा के अरेंजमेंट भी सुख भिखारी वाल ने अपने आदमियों के थूँ करवाया था इसमें इसको बहुत ही need to know basis पे इनोंने ये operation किया था कि target किलिंग किसी ने की रेकी किसी ने की वेपन किसी ने सप्लाई किये और इतना systematic तरीके से कराया गया जिससे लगता है कि कहीं न कहीं इस साल 16 अक्टुबर को पंजाब के तरंतारन में घर में घुसकर बलविंदर सिंग की हत्या की गई थी तब से पुलिस आरोपियों की तलाश में थी नार्को टेरर एंगलिस में ये है कि जो टेरर फैनेंसिंग है ड्रग्स जो है अफगानिस्तान से सोर्स किये जाते हैं और उसको इंडिया भेजा जाता है और इंडिया में बिक्वा जाता है और उसके पैसे से ये किलिंग्स फैनेंस की जाते है अफगानिस्तान में प्रेजिंस जो है इसाई की है यहां कश्मीर के मुमेंट के फीछे भी वही है हैं और हीजूल के ऑपरेटिlews का इस्तिमाल कर रहे हैं वो खालिस्तानी रप्रेगंडा को फैलाने में और पजाब के क्रिमिनल का गेंक्स्टर का आस्तिमाल कर रहे हैं अधिनिंग में ऐसे वक्त में ये आतंकी दिल्ली में पकड़े गए हैं जब राजधानी की सीमा पर बारह दिन से किसान आंदोलन कर रहे हैं ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि इन आतंकियों की मन्शा क्या थी क्या वो किसी आतंकी वारदात को अंजाम देने के इरादे से दिल् आने आएगा अर्विंदोज है दिल्ली आज तक ये खुलासा बड़ा है आतंकवादियों की राह में दीवार बने बलविंदर सिंग संधू आएसाई के टार्गेट किलिंग का शिकार हो गए बड़ा सवाल ये है कि क्या कश्मीर के आतंकवादी पंजाब के गैंक्स्टर क के सामने आई है कि ये साथ कांट ख़तरनाग है तीन आतंकी और दो गैंस्टर और इंका का पाकिस्तान की खूफी अजंसी आएसाई गिरफतार आतंक्यों और गैंस्टर से पूचताज में पुलिस को जो जानकारी मिली है उसने आएसाई की काली साज़िशों को बेपर्दा कर दिया है आतंक्यों और पंजाब के गैंस्टर की मदद से पाकिस्तान फिर से खालिस्तानी आंदोलन को हवा देना चाहती थी किसी गल्फ देश में छिपा गैंस्टर सुख भिखारी लाल आएसाई का मोहरा बना हुआ था आज जो आतंक्यों पकड़े गए हैं वो सुख भिखारी लाल के ही गुरगे है अफगानिस्तान में प्रेजन्स आएसाई की है यहां कश्मीर के मुमेंट के पीछे भी वही है और हीजूल के ऑपरेटिव का इस्तिमाल कर रहे हैं वो खालिस्तानी प्रिपेगंडा को फैलाने में और पंजाब के क्रिमिल्स का गैंस्टर का इस्तिमाल कर रहे हैं टार्गेट किलिंग में दिल्ले पुलिस के मुताबिक ये पांचो आतंकी नार्कोट टेरिस्म से जोड़े थे पकड़े गए संदिक्त नार्कोट टेरिस्म के जरगे नार्कोटिक्स के जील करते थे जो पैसा आता था उसे आतंकियों को भेजते थे इसका इस्तिमाल टार्गेट किलिंग में होता दिल्लिपुलिस की स्पेशल सेल के डीसीपी प्रमोट कुश्वाह के मुताविक जिस तरीके से बेहत तयारी से बल्विंदर सिंग की हत्या हुई थी उसमें आय साह्य के पहरों कृशान साफ नजर आए नारकोटेशर एंगल इसमें ये है कि जो टेरर फैनेंसिंग है ड्रग्स जो है एफिर्णस्थान से सोर्च किये जाते हैं और उसको एंडिया बहजा जाता اور इंडिया में भिकवा जाता और उसके पैसे से ये किलिंग्स फाइनेंस की जाती है जो पता चला है कि ये आगे भी इनकी प्लानिंग थी कुछ लोगों को लीडर्स को बारने की उसको एवट किया गया है परदर भी कुछ प्लान कर रहे थे बड़ वो अभी एप्रिपेट स्टेज नहीं है आपसे शेयर करनी तो अभी नहीं कर पाएंगे वक्ता ने आपके साथ शेयर गिया थे आतंकबाद के खिलाब शौरी चख विजेता बलविंदर सिंग बड़े योधा माने जाते थे आतंकबाद के दोर में पंचाब के तरंतारण ने बलविंदर सिंग अपने घर से बहदुरी से आतंकियों से लोहा ले दे थे तरंतारन के कस्वे भिखी विंड में बल्विंदर सिंग ने खालिस्तान कमांडो फोर्स के आतंकी परमजीत सिंप पंजवार को कड़ी चुनाती दी थी 1923 से 1993 के बीच बल्विंदर सिंग के घर पर 11 बार हमले हुए लेकिन हर बार उन्होंने आतंक्यों का बाहदुरी से मुखावला किया इसलिए वो आतंक्यों के हिट लिस्ट में है खालिस्तानी जो अपरेटिव्स हैं मतलब आएसा ही ये खालिस्तान का प्रिपरेगेंडा चला की कुछ लोगों को सामने किये हुए है वो लोग कश्मीर के कुछ अपरेटिव्स के साथ मिल गए है और इसी सिल्सले में पीछे एक टार्गेट किलिंग भी हुई थी मंजाब में जहां पर बलविंदर सिंग संधू साह मारे गए थे जो शौर शक्र रवाडी थे अक्तूबर मिन की किलिंग हुई दिल्ले पुलिस की ये कामियाभी बड़ी है लेकिन जरूरी है ये पता लगाना कि आतंकी दिल्ली में किस मकसद से आये थे और विंदोजा दिल्ली आज तक इस पूरे ऑपरेशन को सम्हालने वाले दिल्ले पुलिस के स्पेशल सेल के डी सीपी प्रमूत कुश्वाह ने आज तक से खास बातचीत की है देखे बातचीत का एक हिसा पांच लोगों को गरफतार किया जो मेन बड़ा ब्रेक्थ्रू है क्या है इसमें बड़ा ब्रेक्थ्रू यह है कि फर्स टाइम हमने एक साथ जो पंजाब का एंगल है पंजाब में जो टेरर फैलाने की कोशिश करते हैं उनको और जो टेरर फैनेंसिंग करते हैं कश्मीर को उनको एक साथ पकड़ा है और इसे जो बड़ी चीज एस्टैबलिश हुई है कि एक लिंक एक कड़ी पकड़ी गई है जो टेरर फैनेंसिंग कश्मीर के तुरू हो रही है और गेंस्टर्स के तुरू किलिंग जो है पंजाब में हो रही है बिल्कुल मैं कहूंगा चूंकि पंजाब के लोग कालिस्तानी आडिलोजी से डिसिलूजन हैं, इसलिए किलिंग्स के लिए ये पंजाब के क्रिमिनल्स और गैंक्स्टर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो लड़के पकड़े गए हैं, क्रिमिनल्स हैं और इनका जो हैंडलर है वो गल्फ में बेस्ट है, सुख बिखारीवाल, और सुख बिखारीवाल के पीछे अगें आईसाई बेठी हुई है, जो उसको हैंडल कर रही है, फर्दर जो कश्मीर के तीन लोग पकड़े गए हैं, ये ड्रक्स का काम करते हैं और ओजी डबलू हैं ये हिजबल मुझाइ और इनके कनेक्शन्स हिजबल मुझाइदीन में है, इनमें से एक जो पठान है, उसका अपना प्योके में है, और उसके अपने कजन्स वगरा जो है, वो पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, हम के लिए काम करते हैं, और अगें हम की लिंकिंग कराई जा रही है, हम के चैनल की इंडिया को एफेक्ट कर रही है, और टरिरिजम इस्तमार हो रही है, देखे, जैसे मैंने का पठान है, राठर है, खान है, यह तीन कश्मीर के हैं, जो पकड़े गए हैं, और यह गुर्चीत और इसका से शेट सुगदीब हैं, इनका पंजाब के पकड़े गए हैं, और इ वेरिफाय कर रहे हैं, जेल में चल रहे हैं, यह उन सब के कनेक्शन में थे यह रखे, वैपन्स जो हैं, इनको सुख भिखारी वाल के इंस्रक्शन पर सप्लाई किये गए थे, सफिस्क्रेट इंग्लिश वैपन्स हैं, इनके पास में, टागेट के लिंग के साथ जिस्ट पर शेशी गई थी, बकायता खास दिर्शाद निर्देश देकर इने दिली भी जा गया था, फिलाल पूछताश लगाता जा रही है, जैसे और जानकारी मिलेगी आज तक आप तक पहुंचाता रहेगा, एक छोड़ा से ब्रेक के बादम फोरन लॉट रहे हैं, आप देखत आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले